Hello friends, welcome back to Smita food and fashion. आज यहाँ पर मैंने बहुत ही इजी और झटपट से आलू टिक्की बनाई है, जो कि ये दिल्ली का बहुत ही फेमस स्ट्रीट फूड है और इसको टिक्की चाट भी कहते हैं यहाँ पे, और आपको हर स्ट्रीट के बाहर ये ज़रूर आपको दिख जाएगा। तो ये रेसिपी मैंने होली के लिए बनाई है। तो होली में बहुत से घरों में चाट, गोलगप्पे, पकौड़े ये सब बनते हैं। तो इसको मैंने सोचा चलो ट्राई करते हैं इसको भी एक बार। तो अब आइए इसकी रेसिपी देखते हैं। और रेसिपी देखने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तो सबसे पहले मैंने चार उबले हुए आलू लिए हैं, जिसको इस तरह से कद्दूकस से ग्रेट कर लेंगे। तो आप इसको मैश ना करें, कद्दूकस से ही ग्रेट करें, जिससे कि क्या होगा कि इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे। तो ये देखिए, ये सारे आलू को इस तरीके से मैंने ग्रेट कर लिया है और ये काफ़ी अच्छा है। उसके बाद इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर यूज़ किया है, तो कॉर्नफ्लोर ज़रूर डालें। तो चार आलू में मैं इसमें चार या पाँच चम्मच के बराबर कॉर्नफ्लोर डालें डालूँगी। और उसके बाद इसमें थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। तो नमक आप इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट करें और रेड चिली पाउडर ये भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। तो इसमें मैं ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं कर रही हूँ। और सबसे ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स है इसमें ये चावल का आटा। तो जी हाँ, चावल का आटा इसमें ज़रूर डालें, इससे बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होता है। तो मैं इसको बिल्कुल सिंपल आलू की टिक्की ही बना रही हूँ, इसमें मैं और कुछ भी स्टफिंग नहीं कर रही हूँ। आप चाहे तो इसमें स्टफिंग भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, इन सबको बहुत अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और इसमें ज़्यादा मसाले ना डालें, क्योंकि इसमें जो टेस्ट आता है वो दही से ही आता है और इमली की चटनी और हरी चटनी से। ये देखिए, ये आटा लग के तैयार हो गया है। तो बहुत ही इसका थोड़ा सा हार्ड ही होता है, जिससे कि क्रिस्पी बन के तैयार होता है। तो अब इसमें ना सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि आप दही को छन्नी में रखकर इस तरीके से ज़रूर छानें। इस तरीके से छानने से क्या होगा कि जो दही है वो काफ़ी क्रीमी बन के तैयार होती है। तो ये देखिए, इसको मैंने इस तरीके से छान लिया है। और उसके बाद इसमें थोड़ा सा चीनी डालेंगे, क्योंकि ये खट्टी मीठी होती है, तो इसमें थोड़ा सा चीनी डाल के देखिए इस तरीके से इसको स्मूथ कर लेंगे। देखिए ये कितना क्रीमी टेक्सचर इस तरीके से छानने से बन के तैयार हुआ है। तो मुझे इस आटे में इसको रेस्ट करते हुए करीब दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं। तो मुझे थोड़ा सा ये थोड़ा सा गीला लगा, तो इसमें फिर से मैंने थोड़ा सा चावल का आटा डाल दिया। और इस तरीके से आप इसको अपने मनपसंद की टिक्की की शेप दे दें। ये देखिए, ये इस तरीके से हो गया। और इसको 10 मिनट के लिए कम से कम आप फ्रीज़ में रख दें। उसके बाद हम इसको फ्राई करते हैं। फ्रीज़ में रखने से होगा ना ये काफ़ी करारे बन के तैयार होगा। तो यहाँ पर आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए ये जो तेल है वो मीडियम गर्म होना चाहिए और लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसको फ्राई करना है, जिससे ये अंदर तक पक जाए और क्रिस्पी बन जाए। तो ये देखिए चारों टिक्कियाँ मैंने इस ऑयल में डाल दिया है और इसको उलट पुलट कर बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई करना है। ये देखिए, वैसे तो हमारे घर पे होली में ये चीज़ें नहीं बनती है। मोस्टली हमारे साइड, हमारे स्टेट में ज़्यादातर या तो अगर जो नॉनवेज नहीं खाते हैं, कटहल की सब्ज़ी बनती है या फिर मटन बनते हैं और मालपुए बनते हैं और कभी कल गुजिया भी बन जाती है। ये सारी चीज़ें दिल्ली की फ़ेमस है। इसमें यहाँ पर इसी तरीके से बनता है, या तो चाट बनते हैं, पापड़ बनते हैं, पकौड़ियाँ बनती है। तो ये मैंने सोचा चलो एक बार आपके साथ ये शेयर करूँ। तो ये जब फ्राई हो जाए गोल्डन ब्राउन तो इसका नेक्स्ट प्रोसेस पे आते हैं। तो इसको ना इस तरीके से पोटैटो मैशर से काफ़ी प्रेस करते हुए आप इसको दबा दें। जितना ज़्यादा आप इसको प्रेस करेंगे ये थोड़ा सा बिखर जाएगा। तो इसके बाद इस तरीके से इसको कर दें और उसके बाद इसको फिर से सेकंड फ्राई करेंगे और इसको हम ऑयल में डाल देंगे। ये देखिए, इससे काफ़ी क्रिस्पी बनेगा। तो इसको बहुत ही करारे होने तक आप इसको फ्राई कर लें। अगर आपके पास तावा है आ, लोहे का, तो आप उसमें भी इसको फ्राई कर सकते हैं। ये देखिए, तो इन सबको मैंने यहाँ पे डाल दिया है और बहुत ही करारे होने तक आप इसको फ्राई करें। ये देखिए, अब आइए इसको प्रेजेंट करते हैं। तो ये सारी चटनी जो है आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। इसमें इमली की चटनी और ये हरी चटनी सबसे मस्ट होती है। तो ये मैं मार्केट जा रही थी तो मैंने बच्चों से पूछा कि आपको क्या चाहिए, तो बच्चों ने कहा कि मम्मी tikki चाट ले आना। मैंने कहा चलो वो तो मैं घर पे ही तुम्हें बना के खिला दूँगी। तो मैंने इसको बिल्कुल भी मार्केट की तरह सर्व करके इनको दिया बच्चों को, तो काफ़ी खुश हो गए। इनको पता ही नहीं लगा कि ये मैंने घर पे बनाया है और बोल रहे थे मम्मी बहुत ही जल्दी आपने बना लिया और बहुत ही टेस्टी लग रहा है। तो ये देखिए, और इस तरीके से इसको जैसे मार्केट में डेकोरेट करते हैं वैसे किया है। तब तक के लिए bye bye and take care.